कभी सोचा है कि flame हमेशा ऊपर की डायरेक्शन में ही क्यों जलती है? आई बेट आपने कभी नहीं देखा होगा कि flame लेफ्ट में जल रही है या राइट में जल रही है। इनफैक्ट Candle को टेढ़ा कर दो तब भी flame ऊपर ही जाती है। और इसका मेन रीजन है ग्रेविटी। लेकिन professor ग्रेविटी तो चीजों को नीचे खींचती है ना, तो ये flame ऊपर कैसे गई? चलो 3D Animation की मदद से इसके पीछे की साइंस को समझो। जो हॉट एयर होती है वो हमेशा लाइटर होती है क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स काफी लेस डेंस होते हैं और cold एयर के मॉलिक्यूल्स टाइटली पैक्ड होते हैं, इसलिए वो हैवियर होती है। हॉट एयर हल्की होने की वजह से cold एयर के मुकाबले हमेशा ऊपर ही उठती है। अब जैसे ही आपने Candle जलाई तो flame के आसपास की एयर गर्म हो जाएगी और गर्म होकर ऊपर उठ जाएगी। हॉट एयर के ऊपर जाते ही flame से दूर जो cold एयर है वो flame के पास आ जाएगी। पास आते ही ये एयर भी हॉट हो जाएगी और ऊपर चली जाएगी। ये एयर साइकिल बार बार चलती जाएगी, बार बार चलती जाएगी और flame को ऐसा अपवर्ड डायरेक्शन देके रखेगी। 3D Animation की मदद से टॉपिक्स को समझना कंपेरेटिवली आसान है ना, तो और 3D वीडियोस देखने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब बटन को दबाओ।